T twenty विश्व कप में भारतीय टीम का कैंपेन चौबीस अक्टूबर से शुरू हुआ। हर किसी को उम्मीद थी कि भारत ताबड़तोड़ तरीके से जीत दर्ज करते हुए सेमीफाइनल में तो आसानी से प्रवेश कर ही जाएगा, लेकिन चौबीस अक्टूबर को पाकिस्तान और इकतीस अक्टूबर को न्यूजीलैंड से मिली हार के बाद भारत के सुपर ट्वेल्व राउंड से ही बाहर होने वाले हालात हो गए हैं। रविवार इकतीस अक्टूबर को न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए मैच में तो भारतीय टीम ने बेहद घटिया प्रदर्शन किया। टीम डेढ़ सौ छोड़िए एक सौ बीस के आंकड़े को भी नहीं छू सकी। भारतीय टीम के ओपनर्स एक बार फिर से नहीं चले। KLl Rahul और ईशान किशन पावर प्ले के अंदर ही वापस लौट गए। इन दोनों के बाद टीम के बाकी बल्लेबाजी भी कुछ खास नहीं कर सकी और पूरी टीम बीस ओवर्स में सिर्फ एक सौ दस रन ही बना सकी। न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों ने इस लक्ष्य को बिना किसी परेशानी के चौदह दशमलव तीन ओवर्स में दो विकेट खोकर हासिल कर लिया। और इस हार के बाद सबसे बड़ा सवाल ये उठा कि क्या भारत अब भी टी ट्वेंटी विश्व कप के सेमीफाइनल में पहुंच सकता है। भारतीय टीम ग्रुप टू की पॉइंट्स टेबल में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, न्यूजीलैंड और नामीबिया के बाद पांचवें स्थान पर है। और ऐसे में अब सेमीफाइनल में जाने के लिए Team India को क्या करना होगा, चलिए पूरा समीकरण बताते हैं। पहला काम, भारतीय टीम को तीन नवंबर को अफगानिस्तान, पांच नवंबर को स्कॉटलैंड और आठ नवंबर को नामीबिया के खिलाफ होने वाले मैच बड़े अंतर से जीतने होंगे। दूसरा काम, इसके बाद भी भारत को ये दुआ करनी होगी कि अफगानिस्तान, नामीबिया और स्कॉटलैंड में से कम से कम कोई एक टीम न्यूजीलैंड को हरा दे, जिससे भारत की संभावनाएं और मजबूत हो सके। तीसरा काम, अफगानिस्तान की टीम ने स्कॉटलैंड को हराकर अपने नेट रन रेट को पॉजिटिव तीन दशमलव शून्य नौ सात कर लिया है, जो कि बहुत तगड़ा है। ऐसे में भारत को उन्हें बड़े अंतर से हराना होगा। इसके अलावा वो ये भी दुआ करेंगे कि अफगानिस्तान की टीम न्यूजीलैंड से जीते, लेकिन बेहद कम मार्जिन से। इन सारी चीजों के अलावा जो सबसे सही समीकरण भारत के लिए है वो ये है कि नामीबिया और स्कॉटलैंड न्यूजीलैंड के खिलाफ बड़ा अपसेट कर दे, यानी कीवी टीम को हरा दे। इस वीडियो में बस इतना ही। आपके लिए इस खबर को लिखा है विपिन ने, कैमरे के पीछे है दीपक, मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए lallantop sports. और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल उसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ ही फेसबुक और ट्विटर पे भी हमें फॉलो और लाइक कीजिए और तमाम अपडेट्स से जुड़े रहिए। शुक्रिया।